किडनी में स्टोन या गुर्दे की पथरी को बिना ऑपरेशन ही आप जड़ से निकाल सकते हैं। जड़ से निकालने का मतलब पूरे तरीके से अपने जो आपका गुर्दा होता है उसको साफ रख सकते हैं, या फिर अगर आपको पेन होता है तो उसमें आपको क्या करना चाहिए जिससे आपका पेन चला जाए जल्दी से जल्दी, और अगर आपको स्टोन है तो उसमें क्या खाना पीना आपको बंद कर देना चाहिए ताकि आपका स्टोन बढ़ने की बजाय घटना शुरू हो जाए, रिवर्स होना शुरू हो जाए बिना दवाइयों के। तो ये सारा सॉल्यूशन आज की वीडियो में देने वाली हूँ, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, मैं suman chauhan, certified dietitian nutritionist, आपकी फिटनेस ट्रेनर। मेरे चैनल desi ilaj में आपका स्वागत है। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि किस सब्जेक्ट पे बात करने वाली हूँ, क्या-क्या टॉपिक कवर होने वाले हैं, तो उसके लिए अभी से बता देना चाहती हूँ कि देखो, जैसे पथरी की समस्या है, मैंने आजकल अपने आसपास भी, पड़ोस में भी, सब जगह ये देखा हुआ है कि पथरी की समस्या बढ़ चढ़ के हो रही है। और आपको एक सच्चाई बता दूं कि आज से कम से कम चार से पाँच साल पहले मुझे भी एक शूटिंग पेन हुआ था यहाँ पे इस साइड में। तब मैंने इस चीज़ पे गौर नहीं किया था, मुझे ये लगता था शुरू से ही कि मुझे पथरी नहीं हो सकती थी। तो मैंने कुछ ऐसी गलतियां की जिसकी वजह से मुझे भी स्टोन आ गया था, और कैसे मैंने उनको साफ किया तो वो भी आपको बताने वाली हूँ। ये तो आपको पता लग ही जाएगा कि क्या-क्या मैंने खाना पीना मतलब परहेज किया, किन चीज़ों को ध्यान में रखा जिससे मेरी ये प्रॉब्लम बिना किसी दवाई के, बिना एक टैबलेट के जड़ से ठीक हो गई। तो देखिए, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं दस बारह साल के, उनके पेट भी फूले रहते हैं और उनको भी पथरियों की समस्या, उनको भी पेन से गुजरना पड़ता है। इसकी वजह से वो ठीक से पढ़ाई भी नहीं कर पाते, दो-दो दिन तक बेड पर पड़े रहते हैं। और पेन किलर्स खाने की वजह से उनके अंदर जो साइड इफेक्ट होते हैं वो अलग से उनको परेशान करते हैं। तो मैं तो ये चाहूंगी कि बच्चों को पेन किलर ज़रूरत से ज़्यादा नहीं देने चाहिए। तो अब बात करें कि जो ये पथरी की प्रॉब्लम हो जाती है, सब लोगों को हो रही है, इसका सोल्यूशन क्या है, कैसे हम इसको ठीक कर सकते हैं। उसके लिए एक नुस्खा, बहुत ही रामबाण नुस्खा है, वो भी आपको बताऊंगी कि किसी की अड़ियल पथरी है वो जा नहीं रही है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, शुरू से शुरू कर लेते हैं। देखिए, सबसे बड़ी चीज जो हम दूध पीते हैं, जैसे गाय का, भैंस का। अब आप ये कहेंगे कि अच्छा फिर दूध भी बंद कर दें, नहीं, मैं बताती हूँ। देखो, जरूरत से ज्यादा कोई भी चीज, सुबह बच्चा उठा, मैंने कुछ घरों में देखा है कि उसका आलस उतरा नहीं और दूध का गिलास उसके हाथ में आ जाता है। ये बहुत गलत है। जब तक बच्चे को भूख ना लगी है या बड़े को भूख ना लगी है, कोई भी चीज खानी पीनी नहीं चाहिए। फिर सुबह उठते ही बॉडी डिटॉक्स करने के मोड में होते हैं और हम बच्चे को या खुद को ऐसी चीज दे रहे हैं कि जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा हैवी है, जिसके अंदर कैल्शियम बहुत ज्यादा है। एक तो ये गड़बड़ हो गई, जरूरत से ज्यादा दूध पीना। मान लिया कुछ लोग चार-चार टाइम दूध पीते हैं। नंबर दो, कुछ लोग दूध में पत्ती डाल के उबाल लेते हैं। पत्ती के अंदर टैनिन्स होते हैं जो कैल्शियम को एब्जॉर्ब नहीं होने देती और बॉडी के अंदर पानी की कमी भी कर देती है, जिसकी वजह से उनको स्टोन बनने ही बनने हैं। जो दूध में पत्ती लगा के पीते हैं, ऐसी चाय बना के पीते हैं, तो वो भी सतर्क हो जाइए।
तीसरी चीज, जो लोग चाय के साथ मलाई खाते हैं या फिर जो लोग डेली मलाई खाते हैं, सब्जी के साथ खाएं, किसी चीज के साथ, मलाई में बहुत ज्यादा कैल्शियम होता है और जब आप कैल्शियम को ऑक्सलेट के साथ मिक्स कर देते, जैसे पालक की सब्जी बनाई, सब्जी हर सब्जी में आप टमाटर डाल लें, उसके साथ आपने मलाई खा ली, तो कैल्शियम ऑक्सलेट को आपने मिक्स कर दिया तो आपकी पथरी बननी बननी है। एक दो साल करके देख लीजिए, जो मलाई खाने वाले हैं उनको पथरी होगी ही होगी, चाहे आप बच्चों को मलाई देते हैं। मलाई की बजाय आप मक्खन दे सकते हैं, लेकिन मक्खन ऐसे दे, मान लिया सुबह ब्रेड पे लगा के दे रहे हैं, ठीक है, उसके साथ कोई टमाटर पालक वाली चीजें ऐड मत करें, इस चीज का ध्यान रखें। घी दे सकते हैं बच्चे को ऊपर से, जैसे सब्जी के ऊपर जो देसी घी होता है वो भी जरूरत से ज्यादा नहीं, लिमिट में। एक टाइम दूध देंगे बहुत अच्छी बात है, लेकिन दो तीन टाइम अगर दूध देते हैं तो वो भी ज्यादा हो जाता है, स्पेशल उस बच्चे को जिसका मोटापा बढ़ा हुआ है या kidney stone है, तो उनका दूध भी अगर बंद कर देंगे तो उनको जल्दी राहत मिलेगी। जरूरत से ज्यादा ड्राई फ्रूट्स खाना, बहुत ज्यादा, जैसे मुट्ठी भर भर के हम खा ले, जरूरत से ज्यादा मूंगफली खाना, मूंगफली को कई बार हम दूध के साथ चाय के साथ खा लेते हैं, वो भी गलत हो जाता है। इन चीजों का आप ध्यान रखेंगे। आप कुछ लोग ये कह देते हैं कि टमाटर नहीं खाना चाहिए, अगर आपको स्टोन है, पेन हो रहा है तो टमाटर बंद कर दीजिए, लेकिन मैं तो ये चाहूंगी कि टमाटर के साथ या पालक के साथ जिसमें ऑक्सलेट होता है, वो आप सर्च करके गूगल पे देख सकते हैं, उसके साथ आप दही ना खाएं। दही सब लोग सब्जी के साथ खाते हैं, जैसे पालक की सब्जी हो गई, टमाटर हर सब्जी में आप डालते हो, बैंगन की सब्जी हो गई तो आप आपने दही ले ली, लेकिन ये आप गलत कर रहे हैं। दही में कैल्शियम होता है और बैंगन की सब्जी में या टमाटर के बीज हो गए या हरी मिर्च के बीज हो गए, जो भी बीज वाली सब्जी है उसमें ऑक्सलेट होता है, जैसे पालक में भी ऑक्सलेट होता है। तो वो कहीं ना कहीं अगर आप छह महीने हो गए, साल हो गए, लगातार इन चीज़ों को उपयोग में ला रहे, बच्चों को भी दे रहे, तो तब जाके स्टोन बनने के चांस होते हैं। फिर आप पानी कम पी रहे हो, ज़रूरत से ज़्यादा पानी कम पी रहे हो, तब आपके स्टोन बनेंगे ही बनेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा चाय पीते हो, हर खाने के बाद चाय पी रहे हो, तब आपके स्टोन, क्योंकि मैंने बता दिया चाय में टेनिन्स होते हैं, इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना। मोटा मोटी मैंने बता दी, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी। जैसे कि मुझे शूटिंग पेन हुआ था जब, तो मैं क्या कर रही थी, मैं भी सुबह के समय मलाई खा रही थी, मैं अपने बच्चों को देती थी, बच्चों को बहुत पसंद थी, उनके साथ खुद भी खा लेती थी और साथ में एक कप चाय ले लेती थी। तो जब मैंने उस चीज़ को फील किया कि अच्छा मैंने ये गलतियाँ की, तो मैंने तुरंत ही अपना दूध बंद किया और मलाई बिल्कुल बंद कर दी। फिर मैं चीज़ों को जैसे खाना खाती थी उसको चबा चबा के खाती थी, दही भी कम किया और अगर दही खानी भी है तो अलग से लेती थी, खाने के साथ नहीं लेती थी, अलग से लेती थी। इस तरीके का मैंने रूटीन फॉलो किया, चाय बहुत कम कर दी, पानी ज़्यादा पीना शुरू किया। पानी में जब भी मन करता था हल्का सा लेमन वाटर, क्योंकि विटामिन सी अगर आप ज़्यादा लेते हो, नींबू पानी, उसमें चीनी मत डालिए, नींबू पानी दो तीन बार ले लेते हो, पथरी की समस्या आपकी चली जाएगी। वो लेना शुरू किया और देखते ही देखते मुझे कभी पेन आया ही नहीं। वो पथरियां कहाँ गई, वो पेन कहाँ गया, मुझे नहीं पता चला। तो मैंने इस रूटीन को अपना फिक्स किया हुआ है, अभी भी देख के काम करती हूँ। ड्राई फ्रूट्स भी लिमिट में लेती हूँ, जरूरत से ज़्यादा कुछ भी नहीं लेना है।
आप बता देती हूँ नुस्खा कि आपको क्या करना चाहिए अगर आपको स्टोन है। उसके बाद बताऊंगी कि अगर पेन बार बार होता है तब क्या करना चाहिए जिससे आपको पेन किलर ना खानी पड़े। नुस्खे में आपने क्या करना है, वरुण की छाल लेनी है। वरुणा, इसको वरना भी बोल देते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन आप जब पंसारी के यहाँ जाएंगे वरुण की छाल 250 ग्राम लेके आनी है, गोखरू की छाल 250 ग्राम, दोनों को आपने सेम मात्रा में पीसना है और मिक्स कर लेना है। इस पाउडर की आप दो चम्मच लेंगे, दो ग्लास पानी में अच्छे से बॉईल करेंगे, उबालेंगे। जब ये पानी एक गिलास रह जाए इसको गुनगुना होने देना है। और अगर आपको ये फीका पसंद नहीं तो हल्का सा गुड़ डाल सकते हैं, नहीं तो अगर फीका ही पियेंगे शिप शिप करके घूट घूट भर के तो बहुत अच्छा रहेगा। सुबह खाना खाने से पहले ब्रेकफास्ट से एक घंटा पहले और शाम को भी ऐसे ही डिनर से एक घंटा पहले आप इसको ले ले, आराम से बैठ के। इसके बाद कुछ खाए पिए ना, एक घंटे तक वैसे ही पानी को अपना काम करने दें। ऐसे अगर करेंगे और जो मैंने आपको परहेज बताए हैं अभी, अगर मलाई खा रहे हैं, दूध पी रहे हैं या बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स खा रहे हैं, ये सब चीज़ें देख के बैलेंस में करें, बहुत कम कर दे या फिर कुछ दिनों के लिए बंद कर दें। इन चीज़ों का ध्यान रखें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए, नींबू पानी भी अपने जो डेली का रूटीन है उसमें एक बार तो ज़रूर शामिल करें और दो बार तीन बार लेंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, उसमें चीनी ऐड नहीं करनी। अब मैं आपको बताती हूँ कि जब पेन हो, अक्सर हमें तीसरे दिन चौथे दिन पेन आ ही जाता है, तो उसमें क्या करना चाहिए। देखो, पेन किलर बिल्कुल ना लें। पेन किलर लोगे तो तीन घंटे बाद फिर से वो पेन आएगा, फिर से पेन किलर लेनी पड़ेगी। उसका साइड इफेक्ट आपके ऑर्गन्स के ऊपर होता है जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले तो एक बोतल में पानी भरना है, गर्म पानी, और उससे सिकाई करनी है। यहाँ पे जहाँ पे आपको पेन फील होता है वहाँ पे आप सिकाई करेंगे। और अगर आपको लगे कि पेन शूटिंग पेन हो रहा है तो गुनगुना पानी पी लें। ऐसा करने से क्या होता है भाई, इसके पीछे क्या साइंस है कि इससे पेन कम हो जाएगा। देखिए जी, जब आप कोई ठंडी चीजें खाते हैं तो उससे क्या होता है, हमारे जो नर्व होती है, ब्लड का सर्कुलेशन होता है, वो थोड़ा सा टाइट हो जाता है, नर्व टाइट होने लगती है। तो जब नर्व टाइट हो जाती है, जो हमारी kidney होती है, जब उसमें पानी की कमी होती है तो kidney भी हल्की सी ऐसे हो जाती है। अब उसमें पानी तो है नहीं, तो जब वो ऐसे होगी तो वो स्टोन से टकराएगी। अब यहाँ पे अंदर स्टोन पड़े हुए, तो जैसे वो स्टोन से टकराई तो वो एकदम से पेन होगा, शूटिंग पेन आपको फील होगा वहां पे कि स्टोन टकरा रही है। और आप हिलेंगे डुलेंगे, आप नॉर्मल चल फिर रहे हैं, बैठे भी हैं, आप ऐसे काम कर रहे हैं, ऐसे मुड़ के काम कर रहे हैं, तो आपको बार बार पेन फील होगा। किसी को बहुत ज्यादा हो जाता है, वो लेट भी नहीं पाते हैं। तो जब आप पानी पियेंगे तो वो पानी kidney में जाएगा और वो जो स्टोन है आपके वो पानी में फ्लोट करने लगेंगे, यानी पानी के बीच में आ जाएंगे, kidney हल्की सी फूल जाती है। तो स्टोन यहाँ पे आ जाएंगे, तो वो जो पेन की सेंसेशन ज़्यादा हो रही है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। और जब आप यहाँ पे सिकाई कर रहे हैं तो वैसे ही सिकाई का काम होता है कि नर्व आपकी फैलनी शुरू हो जाती है। जब गर्म चीजें लग रही है ना तो नसें आपकी फैलनी शुरू होगी, आपकी नलियां खुलनी शुरू होगी, तो जो वो स्टोन टच करके पेन करती है आपके ऑर्गन्स को, तो वो फील नहीं होगा आपको, तभी आपको पेन की सेंसेशन कम होनी शुरू हो जाएगी। तो इसलिए ध्यान रखना है, पानी बराबर मात्रा में पीना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं कि आठ आठ लीटर आप पी गए, इतना भी नहीं, मतलब फिर भी जो नॉर्मल व्यक्ति होता है उससे थोड़ा ज़्यादा पीना है। खाने की क्वांटिटी कम खानी है, स्पेशल रोटी, चावल, टमाटर या फिर जो चिकनी सब्जी होती है जिनमें से जैसे भिंडी हो गई तो आलू के जैसी होती है, मेरे ख्याल से गागली भी कहते हैं कुछ लोग, या कटहल की सब्जी हो गई, जिनमें एक लार सी निकलती रहती है, वो सब्जी आपने कम खानी है। आलू भी कम खाने हैं। हरी सब्जी जैसे तोरी होगी, घिया हो गई, टिंडे हो गए, जो पतली सब्जी होती है जिनमें आप पानी डाल के बनाते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा खानी है। दालें भी छिलके वाली खाएं, कम मात्रा में खाएं। स्पेशल जैसे पनीर होता है, अब कुछ लोग ये भी कमेंट कर देंगे कि पनीर खाएं कि नहीं खाएं। जो भी अंडा या एनिमल प्रोडक्ट है कुछ भी हो वो बहुत कम कर दे, लिमिट में कर दे, हफ्ते में एक बार खाए। और पनीर की बात बता दूं कि पनीर तो आप एक से दो महीने के लिए बंद ही कर दे, बहुत जल्दी आपकी स्टोन निकल जाएगी या कम हो जाएगी। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको स्टोन की प्रॉब्लम है, बार-बार पेन होता है, आप ये नुस्खा अप्लाई कर सकते हैं, बच्चों को आधी मात्रा में दे सकते हैं और इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। आज इतना ही। वीडियो कैसी लगी जरूर बताना। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलना। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।